इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अगर हमें दो मैट्रिक्स गिवन है और उनका आइगन वैल्यू हमें पता है, like separately we know the eigenvalue of two matrix A and B, तो ए बी का आइगन वैल्यू क्या होगा या फिर बी ए का आइगन वैल्यू क्या होगा। ठीक है, तो इस चीज़ को हम डिस्कस करने वाले हैं। So our topic is eigenvalue of the product of two matrix. तो उसको ध्यान से समझिए। मान लीजिए हमारे पास जो ए है उसका आइगन वैल्यू है ए, एक आइगन वैल्यू हमें पता है, और बी मैट्रिक्स की एक आइगन वैल्यू हमें पता है बी, तो क्या हम ए बी का आइगन वैल्यू ए बी लिख सकते हैं? ठीक है, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है, ऐसा सिर्फ एक ही केस में हो सकता है जब मैट्रिक्स ए एंड बी का हमारे पास हमें पता हो कि उनका एक सेम आइगन वेक्टर हो। अगर सेम आइगन वेक्टर है उनका तो ही इस तरीके से प्रोडक्ट किया जा सकता है। जैसे कि मान लीजिए हमारे पास ए का जो आइगन वैल्यू, हमें एक आइगन वैल्यू पता है that is a, तो अगर हम ए स्क्वायर की आइगन वैल्यू निकालते हैं तो हम सिंपली क्या लिख देते हैं ए स्क्वायर, या फिर हमें वन आइडेंटिटी मैट्रिक्स प्लस में टू ए, अगर हमें इसकी आइगन वैल्यू निकालनी है तो we know that के वन आइडेंटिटी मैट्रिक्स की जो आइगन वैल्यू होती है वो है वन प्लस में टू, और ए की आइगन वैल्यू हम लिख सकते हैं यहाँ पर ए। तो जो हमें इसकी आइगन वैल्यू दिखाई देगी वो कुछ इस टाइप से दिखाई देगी। ठीक है, तो अगर हम जब A into A matrix which is A square, इसकी आइगन वैल्यू को ए स्क्वायर लिख सकते हैं, तो हम ए इंटू बी की आइगन वैल्यूज़ को ए बी क्यों नहीं लिख सकते? ठीक है, यही क्वेश्चन है। तो जैसा कि मैंने बोला, हम तभी प्रोडक्ट कर सकते हैं जब उनका आइगन वेक्टर हमें सेम मिल जाए। ठीक है, अदरवाइज नहीं किया जा सकता। अब जो मैट्रिक्स ए यहाँ पर है और जो दूसरी मैट्रिक्स हम यहाँ पर ए ले रहे हैं, क्योंकि दोनों मैट्रिक्स सेम है तो दोनों का आइगन वेक्टर भी सेम होगा, और यही रीज़न है कि इसको आराम से प्रोडक्ट, प्रोडक्ट करके इनकी आइगन ए स्क्वायर की आइगन वैल्यू को हम फाइंड कर सकते हैं, या ए क्यूब हो गया, या A to the power four हो गया। बट जब दो मैट्रिक्स, दो अलग-अलग मैट्रिक्स की बात होती है तो ये कह पाना कि दोनों का प्रोडक्ट हो जाएगा या फिर जो आइगन वैल्यू मिलेगी वो उनके प्रोडक्ट में मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी, ये थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि ये चीज़ डिपेंड करती है एक ही कंडीशन पे, which is same eigenvector. यहाँ पर आप इसको सेम आइगन वेक्टर्स कर लीजिए। ठीक है, अगर ए और बी के सेम आइगन वेक्टर्स होते हैं तो ही किया जा सकता है, तो ये इम्पॉर्टेंट है आइगन वेक्टर्स। I hope आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। So thank you, thank you for watching.